नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल nee feeds पे। दोस्तों, आप लोगों की भारी डिमांड्स के बाद मैं root words का एक और Video आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। So please like it, subscribe it and share it.
हाय, मैं Nitin Kumar. आज मैं उस कड़ी को आगे बढ़ा रहा हूँ जिस जिस कड़ी में मैंने पिछली बार आप लोगों को root words पढ़ाए थे और साइड से रिलेटेड वर्ड्स बताए थे। उसी कड़ी के अंदर अगला रूट वर्ड जो है हमारा वो है क्रॉन। क्रॉन सबसे पहले क्रॉन और एक दूसरा जो कंफ्यूजिंग हो सकता है आपके लिए क्रोम, इसके बीच में फ़र्क समझ ले। क्रॉन जैसे भी आता है इसका लेना देना टाइम से होता, और क्रोम जैसे आता है इसका लेना देना रंग या कलर से होता। जैसे मोनोक्रोमेटिक, फोटोक्रोमेटिक। देखो मोनो का मतलब ही एक होता है और क्रोम का मतलब रंग से। तो मोनोक्रोमेटिक आप जैसे ही कहेंगे तो it's a light with only one colour. Next जो बारी आती है फोटोक्रोमेटिक। फोटो का मतलब ही रंग से और क्रोम का मतलब सॉरी फोटो का मतलब लाइट से और क्रोम का मतलब रंग से। तो आपने सुना होगा फोटोक्रोमेटिक ग्लास। फोटोक्रोमेटिक ग्लास की यदि हम बात करें तो ऐसे ग्लासेस होते हैं जो कि आप धूप में जाते ही वो अपना रंग बदल लेता। क्लियर। तो फोटोक्रोमेटिक का लेना देना ऐसे ऐसे सब्सटेंस से जो कि प्रकाश में जाते ही अपना कलर को चेंज करे। तो सबसे पहले क्रोम और क्रॉन के बीच में फ़र्क को समझ लें। अब जो मैं आ रहा हूँ वो किस चीज़ के ऊपर, क्रॉन के ऊपर। इसमें जो शब्द हैं बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहले क्रोनोलॉजी, दूसरा है क्रॉनिकल, तीसरा क्रोनोग्राफ, चौथा क्रॉनिक, पांचवा क्रोनोमीटर और last is a synchronous. Now तो बारी बारी से इस चीज को समझने की कोशिश करें। क्रॉन का लेना देना टाइम से और लॉजी का लेना देना अध्ययन से। तो क्रोनोलॉजी क्या है? It's arrangement of events according to its occurrence, यानी कि किसी भी चीज को उसके होने के क्रम में जब आप सजाते हो, that is the chronology. So लिखें, घटनाओं को उसके होने के क्रम में सजाना। So arrangement of events according to its occurrence. तो ये बात समझ में आ गई आपको। नेक्स्ट जो देखें, नेक्स्ट इस इसी क्रम में वर्ड दिया गया क्रॉनिकल। क्रॉनिकल क्रॉनिकल का लेना देना हिस्टोरिकल हिस्टोरिकल रिकॉर्ड से। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स यानी कि जो ऐतिहासिक दस्तावेज हैं, आप फिर से उसे एक इस रूप में सजाते कि वो होने के क्रम में हो। जैसे आप नाइनटीन ओ फाइव की बात करेंगे, फिर नाइनटीन ओ सेवन भारत भारत के फ्रीडम मूवमेंट की यदि हम बात करें तो नाइनटीन ओ फाइव, फिर नाइनटीन ओ सेवन, फिर नाइनटीन इलेवन, फिर ट्वेल्व, थर्टीन, फिफ्टीन, इस ढंग से सेवनटीन, नाइनटीन नाइनटीन और फिर बढ़ते बढ़ते आप नाइनटीन फोर्टी सेवन तक जाते हैं। तो इस ढंग से जब चीज़ों को आप सजाते हो तो that is that is a chronicle, ठीक है। अब नेक्स्ट जो बारी आती है क्रोनो और ग्राफ, क्लियर। क्रोनोग्राफ, क्रॉन का मतलब टाइम से और ग्राफ, ग्राफ का दो मतलब होता है। पहला मतलब होता है या तो लिखने से और ग्राफ का दूसरा मतलब डिवाइस से भी होता है। तो क्रोनोग्राफ हम स्टॉप वॉच को कहते हैं, स्टॉप वॉच को कहते हैं। अब आप ये समझो कि स्टॉप वॉच क्या करता है, एक डिवाइस है जो कि सेकंड्स के दसवें हिस्से तक चीज़ों को या समय को मापता है। नाउ अब देखो क्रॉनिक, क्रॉनिक का मतलब lasting for a long time, जो लंबे समय तक चलता रहे उसे हम क्या कहते हैं, क्रोनोग्राफ, क्रॉनिक कहते हैं। खास करके ये नेगेटिव चीज़ों के लिए इसका प्रयोग ज़्यादा किया जाता है, जैसे he is suffering from chronic bronchitis. अब देखो इस शब्द को समझे, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाई का मतलब लेना देना, ठीक है, फेफड़े के हिस्से से है, और आइटिस एक root words है जिसका लेना देना सूजन से है। तो जब भी आप ब्रोंकाइटिस की यदि हम बात करें तो इसका लेना देना फेफड़े के अंदर सूजन से है। नाउ अब आप कह सकते हो कि India is suffering from chronic chronic India is suffering from chronic करप्शन। यहां तक बात समझ में आ गई। अब नेक्स्ट दिया गया क्रोनोमीटर। मीटर का मतलब ही डिवाइस से होता है और क्रोन का मतलब समय से होता। तो समय को मापने वाला डिवाइस कौन सा होता है, ठीक है, इसे आप वॉच या टाइम पीस कह सकते हैं, वॉच या टाइम पीस कह सकते हैं। अब लास्टली यदि अब क्रॉन वाले शब्दों के अंदर देखें तो अ सिंग प्लस क्रॉन, अ आप ये ध्यान दो कि अ, एन, इर, इम, इन, अन, ठीक है, ये सारे के सारे पेजोरेटिव या नेगेटिव root words हैं, जहाँ भी आए आते अपने नकारात्मकता के साथ आते। और शिंग का मतलब साथ साथ से होता, ठीक है, और क्रॉन का मतलब समय से होता। तब जब दो घटनाएं अलग अलग समय पे हो, साथ साथ नहीं हो, that is asynchronous. Clear. अब दूसरी तरफ सिंक्रोनस की बात करें तो जब दो घटनाएं साथ साथ होती हों तो उसको सिंक्रोनस कहते हैं। जैसे आपने सुना होगा G S L V, geo synchronous launch vehicle. Clear. Geo का मतलब ही पृथ्वी से होते हैं, ठीक है, और सिंक का मतलब साथ साथ। तो आप ऐसे समझिए कि ये पृथ्वी है और ये सैटेलाइट है, क्लियर, और पृथ्वी अपनी कक्षा में यूं मूव करती यूं मूव करती और साथ साथ यदि सैटेलाइट भी मूव करे तो वो जियो सिंक्रोनस होता है। क्लियर। Now तो यहां तक बात समझ में आ गई। मैं असिंक्रोनस के फुल आ, मतलब लिख दे रहा हूं यहां पर आपको। Clear. Asynchronous occurrence of two events at different time. Now तो अभी तक बात आपको समझ में आएगी कि क्रॉन क्या है और क्रोम क्या है। तो कभी भी क्रॉन को क्रोम से आप कंफ्यूज ना करें। जब भी क्रोम आए तो इसका लेना देना किससे होता, क्लियर, इसका लेना देना क्रोम का लेना देना रंग से और क्रॉन का लेना देना टाइम से।
तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, Subscribe करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, और साथ में नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि जब भी हम कोई नई वीडियो आप लोगों से शेयर करेंगे उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली आप लोगों तक पहुंचेगी।